आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा फची आरंब हो जाएगी नक्षितर हस्त रहने वाल आज दिन के तीन बजकर अठारा मेर तक तद प्रांथ चित्रा नक्षितर आरंब हो जाएगा व्त्योहर में आज दीपावली है आप सभी को दीपावली की हार दिक सुपकाम नाए मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना हो एक-एक मुहुर तो हम जानना हो तो डिस्किप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुए वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पुर्वक जान सकते हैं आज के संपून रासी फल के वीडियो में हम जानने वाले है कुल 12 रासियों का आज का रासी फल साथ ही हम जानेंगे आज का सुब समय, असुब समय, दिसासूल, सुब खादे रासी उनुसर क्या खादिपतात आपके लिए सुब रहेगा रासी उनुसर कौन सा रंग आपके लिए सुब रहेगा रासी उनुसर कौन सा लखी निम्मर आपके लिए रहने वाला है तो वीडियो में हमारे साथ अंदे तक बने रहे हैं रासीफल का वीडियो पसंदाई जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें कमेंट बाक्स में जे मातादी जोव लिखें मित्रों आज के बारह रासी का रासीफल आपको बताना आराम करूँ उससे पहले आईए एक नज़र डाले आज के गरहों की स्थेती पर क्योंकि गरहों की स्थेती पर ही पूरा का पूरा रासीफल निर्भर करता है आज राहू मेश रासी में मंगल मिथुन रासी में चंद्रमा बुद्ध दोनों एक साथ कन्या रासी में सुक्र सूरिक केत उतीनों सत्तुला रासी में सनी मकर रासी में गुरू मीन रासी में विराजित है तो इनी सबी गणहों का मिलादला हाल आज के रासी फ्ल्में हम जानेंगे तो आइए बात करेंगे पहली रासी मेस रासी की मेश रासीम चंद्रमा आज छठे अस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुरूप आज आपके कोई राज सार्वनिक हो सकते हैं तो सचेत रहें आज किसी पर अक्रामाख होने के बजाए सांती से काम लें आपके दोस्तों का सहयोग आज आपको प्राप्थ होगा बच्चों से जोड़े मामले में अगर आप पोजिटिव रहेंगे तो आपको फायदा होगा व्यापार में आपकी स्थिती अच्छी बनी रहेगी विद्यार्थी की बातकेत विद्यार्थियों को सफलता प्राप्थ करने के लिए जाता मेहनत करना परेगा जो विद्यार्थी कॉमर्स के फिल्ड के हैं उन्हें मेहनत से ज़्यादा फल की प्राप्थी भी हो सकती है स्वास्त की बातकेत महिला जातकों को अपने स्वास्त के परती आज सचेत रहने की जरूरत है अपने जीवन साथी के स्वास्त का ध्यान भी रखें प्रेम समन्द की बात के आज अपने जीवन साथ ही को समय दे पाएंगे जीवन साथ ही के साथ कहीं घोमने जाने का प्रोग्राम भी आपका बन सकता है और यह आपके प्रेम समन्द के लिए अच्छा भी रहेगा आज के निकर मसूर की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सुनहरा रंग लकी नमर नौ रहने वाला है बात करेंगे वरिश रासी की वरिश रासीम चंद्रमा पांचमें स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब घर तथा ओफिस दोनों की जिम्मेदारियां आप अच्छे से निभा पाएंगे आपका आत्म विस्वास भी बढ़ेगा आज आपका ज्यादातर समय आपके सुब जिन्तों के साथ बीटेगा किसी से कुछ उपहार की प्राप्ते भी हो सकती है कहीं यात्रा पे जाने की योग बन सकते हैं किसी पर भी अपनी बातें थोपने की कोशिस ना करें यहां से आपको नुकसान हो सकता है व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में करी परतियोगता का सामना करना पर सकता है बड़े निवेश करने से बिलकुल बचें जूजा तक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आजकर अच्छा रहने वाले नोकरी में परिवर्तन की संभावना भी बन सकती है उच्चेपत की प्राप्ति आपको हो सकती है आपकी आये में भी विर्धी होगी विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आजकर दिन सामान्य रहने वाला है मेहनत करें सफलता की प्राप्ति आपको होगी स्वास्त की बात करें पेट से समंदित कुछ दिक्कत का सामना आपको करना पर सकता है मसायदार खाने और बाहर के खाने से बचें इससे आपका स्वास्त है खराब हो सकता है प्रेम समंध की बात के प्रेम समंधों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है जीवन साथी का सहयोग और प्यार आपको मिलेगा जीवन साथी के सहयोग से आपके काम भी बनेंगे आज किनकर अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग लाल रंग लगी नमबर रहने वाले आठ बात करेंगे मिथुन रासी की मिथु नासिम चंदमा आज चोथे स्थानवे विराजित हैं जिसके फ्रसुद आज आपके सोचे हुए कारी पूरे हो सकते हैं साथ ही कोई परीजन आज आपसे नाराज भी हो सकते हैं आज वाहन साब्धानी पूर्वक चलाएं दुरगटनाई हो सकती है आज आपकी भावनाएं आप पर हावी भी हो सकती है जिससे आपके काम बिगर सकते हैं तो अपनी भावनाओं पर नियंतन रखें नए वाहन खहिदने का मन आपका हो सकता है मकान भूमी का सुख भी मिलेगा जुजातक खेल कूद से समन्द रखते हैं उन्हें आज सफलता मिल सकती है महला जातकों के लिए आज उन्नती का अच्छा आउसर भी बनेगा व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार के लिए आज करिन सामानने रहने वाला है निवेश करेंगे तो फाइदे में आप रहेंगे पैत्रिक संपत्ति मिलने के योग भी बन रहे हैं महिला जात्कों के आए में वर्धी भी होगी विद्यार्थी की बात के जुदा तक मेडिकल के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज का समय अच्छा रहेगा सफलताएं भी मिलेगी लेकिन मेहनत करते रहें स्वास्ति की बात करें तो आज आपके सिर में दर्द रह सकता है लेकिन कुल मिलाकर आपका स्वास्ति आज ठीक ठाके ही रहेगा प्रेम समन्द की बात करें तो आज जीवन साथी के साथ कहीं गहुमने जाने का प्रोग्राम आपका बन सकता है और यह आपके प्रेम समन्द के लिए अच्छा भी रहेगा आज के इन तला हुआ भोजन कुछ करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग नारंगी रंग लगी नमर चार रहेगा बात करेंगे अब करकरासी की करकरासिम चंदरमा तीसरे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आपके आत्मी स्वास में बढ़ोत्री हो सकती है ओफिस के कुछ महत्पूर्ण कारी आज आपको करने पड़ सकते हैं आज अगर अच्छी योजना बना कर करी महनत करेंगे तो आपको उसमें सफलता की प्राप्ती होगी धैरे रखें दिन भर आपका मन खुच रहेगा संतान के तरब से कुछ अच्छी खवर आपको मिलेगी आज अगर घर में कोई धार्मी कारी करेंगे तो उसमें आपको सफलताएं भी मिलेंगी व्यापार औधन की बातकर आए के सुरतों में बढ़ोतरी होगी नोकरी में भी तरक्की हो सकती है लेकिन साथ ही ओफिस में वाद विवाद के स्थिति उत्पन नहों सकती है वस्तरों में खईदने में आपके पैसे खर्च हो सकते हैं कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो पड़िवार में खोसहाली का वातावरन भी बना रहेगा विद्यार्थी की बातकर जुजातक मेडिकल के विद्यार्थी है उनके लिए भी आजके अच्छा रहने वाला उनको सफलताएं भी मिलेंगी स्वास्त की बातकर अपने जीवन साथ ही की भावनाओं का ख्याल रखें आज आपके जीवन साथ ही ज़्यादा भावग हो सकते हैं आजके लोहे के बरतन में खाना खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग सभी प्रकार के चमकीले रंग लकी नमर रहेगा पांच बात करेंगे अब सिंगरासी की सिंगरासीम चंदरमा आज दूसरे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुर्प आज किसी धार्मी की आतरा पे जाने के योग आपके बन सकते हैं आपकी कोई महतोकांच्छा आज पूरी हो सकती है आज के दिन अपने काड़ी में आप व्यस्त भी रह सकते हैं किसी फालतों के काम के कारेंग भी आपका समय बरबाद हो सकता है पैसे उधार दे रखें तो वहां से पैसे आपको आज मिल सकते हैं जो दातक दलाली का काम करते हैं उन्हें आज नुकसान हो सकता है आज आपका खर्च आपके आई सधिक हो सकता है तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंतर जोड़ रखें विद्यार्थी की बातकत विद्यार्थियों के लिए आज करें मध्यम रहने वाला है मेहनत से कम आपको सफलता की प्राप्ति होगी फिर भी मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी आपको नहीं रखनी चाहिए स्वास्त की बात करें तो किसी पुराने रोग से छुटकारा मिल सकता आपको स्वास्ति आपका अच्छा ही रहेगा प्रेम समन्द की बात करें आज अपने जीवन साथी के व्यवहार से साब्धान रहें अचानक से कोई प्रतिक्रिया ना दे रिस्तों में इससे खटा सुत्पन हो सकती है आज के लिगर अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग बैगनी रंग लकी नमबर रहेगा तीन बात करेंगे अब कन्या रासी की कन्या रासीम चंद्रमा पर्थरमस्था में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज अगर आप नोकरी करते हैं तो आपको अपने से बड़े अधिकारियों का सहयोग मिलेगा आज आप मधुरवानी बोलिए मीठा बोलिए आपके सारे काम बनते रहेंगे आज किन आपको अपने पिता का भरपूर सहयोग मिलेगा आपका मनुबल भी बना रहेगा आज आपको सलाह दी जाती है कि अपनी भावनाओं पे नियंतन रखें किसी से अपने दिल की बात सियर ना करें खास करके ऐसी कोई बात जो आपको हान ही पहुचा सकता हो व्यापार और धन की बात केट आर्थिक दिष्टी से आज की नप के लिए अच्छा रहने वाला है आज नई व्यापार के लिए भी अच्छा दिन है व्यापार में आपको लाब होगा आमदनी आपकी बढ़ेगी और बचत भी आपके आज बरती भी नजर आ रही है आज आपको आई के नए स्रोध विक्षित करने में भी सफलता मिल सकती है नए वस्त्र और अभूसन खैदने की योग भी बन रहे है विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज किन थोड़ा नाकारात्मक रह सकता है आपको आलासी और निंद्रा आ सकती है तो आलासी और निंद्रा का त्याग कर इन दोनों पर विजय प्राप्त करें और अपने पढ़ाई पर धिहान लगावें स्वास्ति की बात करें आज आपका स्वास्ति सामानने रहेगा लेकिन अपने पिता के स्वास्ति का ध्यान रखें क्योंकि उनका स्वास्ति है थोड़ा डग मुगा सकता है तो उनका ध्यान रखने की आवेश सकता है प्रेम समन की बात कें पती पत्नी के बीच किसी प्रकार के गलत फैमी दूर हो सकती है दाम पत्ते जीवन आपका अच्छा रहेगा आज किन मसूर की दाल खाएंगे ताप के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग भगवारंग लगी नमर चार रहेगा बात करेंगे अब तुलाडासिकी तुलाडासिम चंद्रमा आज 12 हुए स्थान में विराजित है जिसके प्रसुप आज के इन आप अपने केरियर में बदलाव करने का विचार कर सकते हैं आज का बनाया हुआ यूजना आपको आने वादिनों में सफलता की प्राप्ति करा सकता है जो जातक मकान या भूमी खहिदने का प्रयास कर रहे हैं उनकी खोज पूरी हो सकती है आज आज पूरे दिन आप अपने पारिवारिक काम में व्यासते रह सकते हैं धार्मिकारी और पूजा पाठ में भी आपका मन लगेगा कुछ समय का उफियोग आप पूजा पाठ के लिए भी कर सकते हैं आज आपको मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा व्यापार और धन की बात करें तो कहीं पैसे निवेस करते से में आज किन थोरी साभानी बढ़तने की आपको जरूरत है तो कहीं भी अगर निवेस करना हो तो नियोजी ढंक से ही करें बड़े बुजर्गों से सलाह करने के बाद ही करें आज किन खर्चों में आपके बढ़ोतरी हो सकती है जमा क पफल उनको अब मिल सकता है स्वास्ति की बात करें आज आपका स्वास्ति सा अच्छा रहने वाला है लेकिन आप अपने माता के स्वास्ति का ध्यान रखें क्योंकि उनका स्वास्ति सा डग मगा सकता है तो उनका ध्यान रखने की आवे सकता है प्रेम समंध के बात के एक प्रेम समंधों के लिए आजकीन मद्याम रहने वाल है जीवन साथे के साथ कुछ हल्की नोगजोंग हो सकती है लेकिन बाद में सबकुछ सामान ने भी हो जायेगा आजकीन चावाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग गुलावी रंग लकी नमर रहे का एक बात करेंगे विश्ची क्रासी की विश्ची क्रासीन चंद्रमा आज 11 हुए स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप परिवार में लराई जगरे का माहौल बन सकता है तो आपस में सामन चस्य बना के रखें मित्यों का भरपूर सहयोग आपको मिलेगा आज अपने मन की बात किसी से सेर ना करें आज हो सकता आपके गतविधियों पर कोई और भी निज़र रख रहा हो तो साब्धान रहें अपनी हर रोज की आदतों से आज बचें माता पिता का आज आपको भरपूर सहयोग भी प्राप्त होगा विध्यार्थि की बात कित नोकरी करने वाई लोगों के लिए आजके इन सामाने रहने वाल है विध्यार्थि मेहनत करेंगे उन्हें सफलता की प्राप्ती भी होगी तो मेहनत में किसी परकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें स्वास्ति की बात करें स्वास्ति के द्रिश्टी से आजगा आपके लिए बढ़िया रहने वाला है सुबह सुबह अंकोरी तराज़ खाएं से आपका पेट साप रहेpa और आप स्वास्ति भी रहेंगे प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज के इन मिलादला रहेगा जीवन साती से कुछ वाद व्राइद आपके हो सकते हैं तो आज के इन थोड़ा समन कर बोलें मधुरवानी वोलें विवादाँ से तो बिलकुल बचें आज के इंचांदी के बरतन में खीर खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग ब्राउन कुलर लखी नमर रहेगा पांच बात केंगे अब धनुवासिकी धनुवासिम चंद्रमा दस्वे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपकी रहन सहन की इस्तिती में सुधार आ सकता है कुछ सामाजी कारी करने का आउसर भी प्राप्त हो सकता है आज अपना काम आप जितनी भी नमरता से करेंगे उतना ही आपको फायदा होगा वानी पर अपने नियंतर रखें किसी से वाद व्याद भी आपके हो सकते हैं आपके हां किसी महमान का आगमन भी हो सकता है आपके बच्चों का सहयोग आपको भरपूर मिलेगा किसी महत्पूर्ण व्यक्ति से आपके आज मुलाकात हो सकती है लंबी यात्रा करने से तो बिल्कुल बचें व्यापार औधन की बातकेट आपकी आयमे परणत्री होगी खर्च भी आपके बरहेंगे आपके बचाईवे पैसों में कमी आ सकती है विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों को आज ठकान और आलस से महसूस हो सकता है इन दोनों पर विजय प्राप्त करने की कोशिस करें सफलता तब ही मिलेगी आपको स्वास्त की बात करत अपने स्वास्त का ध्यान रखें पेट से समन्दी छोटी मोटी बिवाणियों से पेडित रह सकते हैं गैस हो सकता है तो बाहर के खाने से बचें इससे आपका स्वास्त भी खड़ा हो सकता है प्रेम समन्द की बात करें आज अपने जीवन साथी के साथ जाता समय बिताएं कहीं घूमने जाएं इससे आपके समन्द बहतर होंगे आज के इन गेहूं से बनी वी चिएं खाएंगे तब के सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरण भगवारंग लगी नमर छे रहेगा बात केंगे मकररासि की मकर रासिम चंद्रमा नौवे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आपके जिम्मेदारियां बर सकती है और आप इस बरही वी जिम्मेदारी का निर्वा हभी अच्छे दंग से कर पाएंगे आसपास के लोग आपकी तारीब भी करेंगे मकान या काम करने के जगह के विसे में बदलाव का मन आपका हो सकता है आपका पूजा पार्ट में भी मन लगेगा वाहन या जमीन खैदने की योग भी बन सकते हैं आज आप मानसिक सांती का अनभाव करेंगे जो जातक कला के छेतरे से जुरे हुए हैं उनके लिए विदे सियात्रा के योग भी बन सकते हैं व्याफार उधन की बात करेंट व्याफार या नोकरी में आपको आज फायदा होगा कहेंगर आपने पैसे निवेस कर रखें तो वहां से फायदे भी आपको हो सकते हैं विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज की अच्छा रहने वाल है, कुछ अध्यान करने का आउसर भी प्राप्त होगा। जो विद्यार्थी इंजिनरिंग के छेते से जुरे हुए हैं, उन्हें ज़्यादा मेहनत भ्याज करना पर सकता है। स्वास्त की बात के सांसे समंदित, कोई विमारी या मोस्मी रोग होने की संभावना बन रही है, तो साब्धान रहे हैं। आज आपकी मानसिक सांती भी और इस्थिर रह सकती हैं। किसी प्रकार की चिंता रह सकती है। प्रेम समंदों के लिए आज के अच्छा रहने वाले है जोहतक औविवाहित हैं उनके लिए विवाह के पस्ताओ या विवाह के योगाज बन सकते हैं आजके गे चावल खाएंगे तो आपके लिए शुब रहेगा आपके लिए आजका शुब रंग लालरंग लकीने मर रहेगा 9. बात केंगे कुम्बराशी की कुमराशीम चत्रमा आठमे इस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रस्त बात करने की आपकी कला से आपके रुके हुए और बिगरे हुए कारियाज बन सकते हैं सीधी बात कहेंगे तो आपको फायदा होगा नए कामकाज की प्लैनिंग भी हो सकती है आज किन किसी दस्तावेज पर अगर हस्ताक्षर करेंगे तो सोच समझ करें परियो और या फिर पैसे जिरी परिसान ही आ सकती है मन में घवराट रह सकती है विवादों सबको बचना चाहिए व्यापार और धन की बात कहें तो व्यापार में उताच रहावा सकता है खर्ज भी आपका बढ़ सकता है पैसे कि दिक्कत बनी रह सकती है तो अपने व्यापार पर ध्यान दे विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज कुछ सीखने का अच्छा आउसर बनेगा वानि जी के विद्यार्थिघों के लिए सफलता के योगई बनेंगे स्वास्ते की बात के त्मानसिक और सांती बनी रह सकती है किसी प्रकार की छिंता रह सकती है ठकान और अलसे भी बना रहेगा प्रेम समन्त की बात के जीवन साथी के साथ आपका दिन अच्छा बीतेगा जीवन साथी से सम्मान और प्यार आपको मिलेगा आज किन मुंकी डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रंग भगवारंग लकी नमर चार रहने वाला है बात केंगे मीन रासी की मीन रासीम चंदर्मा आज सात्मी अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आप अपने कामों में वैस्ते रहेंगे आज आप पर काम का लोड ज़्यादा रह सकता है आज अपने क्रोध पर नियंतन रखें या क्रोध आपको हानी करा सकता है बेरुजगार जातकों को किसी मित्र के सहयोग से नोकरी लग सकती है परिवार के किसी विशेस चिंता का समाधान भी हो सकता है सरकारी कारीओ से आपको सफलता भी मिलेगी व्यापार औधन की बात थैद व्यापार में नई युजना बन सकती है जिससे आपको फायदा होगा आज आप लेंदेन में सभानी बरतें निवे सकर करना भी हो तो अनभावी लोगों की विचार सही करें विद्यार्थी की बात के तो विद्यार्थियों कमवान आज परहाई में कम लगेगा कुछ विद्यार्थी आज अपने परिक्षा परिनाम से और सहमद भी रह सकते हैं स्वास्ति की बात के सांस्ते समंदित कुछ परेसानियां रह सकती है अपने स्वास्ति का ध्यान रखें प्रेम समन्द की बात के तो आज जीवन साथी से अन्वन की संभवना बन रही है। तो अपने आप पर नियनतन रखें। संभन अच्छे बना के रखें। आज कि इन चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा। आपके दिए आज का सुब रांग नीला रांग लकी निम्मर रहेगा पांच। किसी भी खास प्रियोजन से यातार ना करें। यहाँ आपको नुकसान हो सकता है। सुब खाद याज सा कुछ नहीं है क्योंकि आज सोमवार है। आज दरपन देखकर यातार रांग करेंगे तो आपके काड़ी बढ़ेंगे। तो मित्रों यह तो थाज का संपूर्ण रासी फल। कल के संपूर्ण रासी फल के लिए जूरे रहें। धर्मसिक्चा के साथ और देखते रहें। धर्मसिक्चा जै माता दिए।